नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैंने बनाया काली मिर्च का पनीर, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। इसको बनाने के लिए मैंने लिए छः प्याजें, अदरक का टुकड़ा, दस बारह कलियाँ लहसुन की, चार हरी मिर्चें। प्याज और अदरक को मैंने काट लिया है, हरी मिर्च को भी मैंने उसकी डंडियों को काट दिया है। अब एक पतीले में तेल गरम करेंगे। यहाँ मैंने एक बड़ा चम्मच तेल का लिया है। तेल गरम हो जाने के बाद उसमें डाल देंगे प्याज। सारी प्याज़ों को डाल देंगे। उसके बाद डाल देंगे हरी मिर्चें। और लहसुन अदरक भी डाल देंगे। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लें और तेल में अच्छे से भून लेंगे प्याज, लहसुन, अदरक को। बीच बीच में चलाते रहें और प्याज को अच्छे से भून लें। प्याज हमारे अच्छे से भुन चुकी हैं। गैस बंद कर देंगे, थोड़ा सा ठंडा होने रख दें। यहाँ मैंने ली है दही, क्रीम, देसी घी और काली मिर्च, तेज़पत्ता और लौंग, नमक स्वाद के अनुसार और कसूरी मेथी और गरम मसाला पाउडर और लिया है पनीर। अब प्याज को ग्राइंडर जार में डालकर पीस लेंगे। इसका पेस्ट तैयार कर ले। पेस्ट तैयार है हमारा। अब एक पतीले में डालेंगे दो छोटे चम्मच तेल के और सारा घी डाल देंगे। अब इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे घी को। जब तेल और घी अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डाल देंगे हम तेज़पत्ता, लौंग, इनको भी अच्छे से भून लें थोड़ा सा। अब इसमें डाल देंगे प्याज का पिसा हुआ मसाला, सारा मसाला डाल देंगे। अब इसको अच्छे से मसाल, मसाले को भूनेंगे, तेल में अच्छे से मिक्स कर लें। अब प्याज को अच्छे से भून लेंगे हम, बीच बीच में चलाते रहें जिससे प्याज हमारी जले नहीं। प्याज हमारी भुन चुकी है। अब इसमें डाल देंगे दही। दही मैंने यहाँ आधी कटोरी ली है, सारी दही को डाल दें और इसको भी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लें। इसको मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे।
इसको जब तक भूनना है, जब तक कि हमारा मसाला तेल ना छोड़ दे। मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। इसमें डाल देंगे काली मिर्च आधा चम्मच और डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लें। आप देख रहे हैं मसाले ने हमारा तेल छोड़ दिया है। मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम पानी ग्रेवी बनाने के लिए। इसको अच्छे से मिक्स कर ले। अब इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको थोड़ी देर पकने दें जब तक इसमें उबाल ना आ जाए। उबाल आने के बाद इसमें पनीर डाल देंगे छोटे टुकड़ों में काट कर। सारा पनीर डाल दें। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे पनीर को। अब इसको भी ढकने के ढककर पकने दें जब तक कि हमारा पनीर और ग्रेवी अच्छे से पक ना जाए। अब इसको अच्छे से मिक्स कर ले। ग्रेवी हमारी पक चुकी है। गैस बंद कर देंगे। अब उसके बाद डालेंगे हम क्रीम। क्रीम मैंने यहाँ पे आधी कटोरी ली है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ मैंने कसूरी मेथी को थोड़ा सा तवे पर डालकर ड्राई रोस्ट कर लिया है। अब इसको मसल कर डाल देंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें। हमारे काली मिर्च का पनीर बनकर तैयार है। एक बार आप ज़रूर बना कर देखें, बहुत ही टेस्टी लगता है ये। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन का बटन।